हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल एडू हम सफर सफलता क्यों फ्रेंड्स आज इस वीडियो ममलुक सेट नमबर आठ को कभर करने वाले हैं जो कि यह सेट नमबर आठ जो है जो बिहार पुलिस को वेकैंसी एक कई साहतीन से वेकानबे पोश्ट के है जिसका री एक्जाम साथ अगत्स होने वाला है उसी के लिए रुकमड़ी प्रकासंद्र भॉलूम थ्री प्रैक्टी सेट आया हुए जो कि यह जो प्रैक्टी सेट है पूंड़ता भिहार पुलिस का जो नया सले बस जो जारी किया गया हाली में उसी अधार पे इसमें को प्रैक्टी सेट को जरूर लगा लिए क्योंकि इसमें जो कोश्चन दिया गया इससे हूँ बहुँ एक्जाम में कोश्चन पुछने की संभाव ना होगा जो कि यह जो वीडियो डेली आपको सुबह आठ बजे मेरे यूट्यूब चैनल पर मिल जागा जो कि इसका पीडिय जाइब कर लिएगा ज़्यादा अपने दोस्तों को सेर कि जागा चलिए दोस्त शुरू करते हैं सेट नमर आठ का पहला कोश्चन देख लेते हैं क्या दियागा जो कोश्चन मैं पर सेंटीमेटर क्यू है जब एम ग्राम पीघलता है तो इसके आयतन में कितना परिवर्ण जोता यह जो जबंगा गोश्चन में परिवर्ण जोता है एसका जो एंसर जागा टी नमबर हो जागा एंसर बनम के जीञेव लिगरी से-बननल बोटेन sucking इंटीमेटर अ 10 धिय से 4 गर्म करनेご पार्यों जोता है उसका आधिञा जोता है सिकूलटा है जाट डिगरीस ओपर जाने पर तता जीरो डिगरी से नीचे जाने पर पानी फैलता है इसका याद रखेगा इसका जो एंसर जगा डी नंबर हो जागा आगे कोशन जो के दिया है कि परास्राव तरंग का उपयोग क्या होता है तो बताना आपको परास्राव तरंग जोता है इसका उपयोग क्या कि जाता है देख लिए पहला देख गहरे जल में डूबी वस्तु गी खोज जा तता उसकी गहराई ग्याद करने तो किया जाता है तो अगला देख लिए इसमें दिया गए कि या कृत लीबर अगनासे या ब्रीकक या हीर्दे जैसी मानों अंगों के रोगों और असमनताओं के निदान है तो किया जाता है घ्रश गवर जाता है तो किया जाता है जिसके पी q बिंदिद्र हो के बीच परिनामी परतिरोध क्या हो जागा तो इसक परिनामी परतिरोध क्या हो आगे कौश्चन दिखete है कि एक वस्तु बिर्मा आवस्था में नीयत प्वराण में गती करता है नीम्न में से कोन से ग्राफ इसकी गती जूर जा के की चली गई दूरी एक से संबन्ध परदासित करता है तो यहां जो संबन्ध परदासित करता है C number इसका answer C number हो जाएगा आगे question दिखते हैं इनिमन में से कौन सा काथन गुर्टवा कारशन बल के सांदर में सही है तो देख लेते हैं यहां कौन सा सही दिया गया है तो पहला दिया गए वह बताना था तो इसका जो एंसर जगा सी नंबर हो जाएगा जोगी गुर्तवा करसन बहुत है नीवटन के गति के तीसरे नियम का पालन करता है जो कि इसमें क्रिया तता प्रतिक्रिया यूगम का निर्माड करता है आगे कोश्चन दिया है कि एक उत्ताल लेंस और एक आउ सब्सक्राइब करता है जो कि यह जो दिया गए गलत दिया गया तो इसमें इसका ए और 20 नंबर हो जागा आगे कोश्चन दिखते हैं गहरे समंद्र में पानी का रंग नीला किस के कारण दिखाई दिता है यह जो दिखाई दिने के कारण जो drift प्रकास के पर के पर कीड़न इसका एंसर जागा एक नंबर हो जागा जो कि जिस रंग का त्रेंग दर जो सबसे अधिक होता है उसी का परकिर्णन उतना ही अधिक होता है जैसे लाल रंग का त्रेंग दर सबसे अधिक होता है जिसके कारण उसका परकिर्णन होता है सबसे कम होता है तता वह दूर तक गमन करता है आगे कोशन देंदिया है कि सहस्तनियोजिक योगिक समानिता निम्ड में से कौन सा गूंड धर्म परदर्सित नहीं करते हैं तो देख लेते हैं यहां जो दिया गए इसमें से गूंड धर्म कौन सा परदर्सित नहीं करता है तो पहला देख लेते हैं दिया है कि यह बीधूत और उस्मा के कुछालक होते हैं जो कि सही है अगला ये इलेक्ट्रोनों के सज़धारी से बना होता है जो कि ये भी सही है तता अगले ये समानेता आयन नहीं बनाते हैं जो कि ये भी सही है तता ये कार्मनिक बिलायक में बिले नहीं होते हैं जो कि यह जो दिया गए गलत दियागा इसका एंसर दिनमबर हो जागा जो कि कार्मनि को में में लेकिन में इन भुट अगे देखते हैं जो कई इसका एंसर रहा होजागा आगे जो question देखते हैं जो कि English का question दिया ए e person with a long experience of any occupation तो कहा जाता है वह कहा जाता है जो कि अनभीष कहा जाता है इसका answer जगा एंशर दिया है वही यहाँ दिया है genius जो कि genius होता है वही यहाँ दिया है sensor जो कि यह जोता है यह होता है किसी कारे छेतर में अती अनुभवी होता है तो इसका जो answer जागा A number हो जागा है आगे देखते हैं word written on a term तो यह जो लिखा जाता है वह E.P. थेपली इसका जो answer जागा D number हो जागा जो कि इसका अर्थ होता है कब्र पर खोद कर लिखा गया आगे देखते हैं दिया हो गया B number दियागा इसका answer B number हो जागा आगे देखते हैं दियागे select the option that express the given sentence in passive voice तो दियागे कि all his friends laugh at him तो इसका जो हो जागा यह हो जागा he was laughed at by all his friends हो जागा इसका जो answer जागा C number हो जागा आगे question दिखते हैं select the incorrectly spelt word बतना है इसमें जो गलत दियागा उसको बतना है तो इसमें जो गलत जो दियागा या B number में गलत दियागा इसका answer जागा B number हो जागा जो कि इसका सही जो हो जागा B E N E A T H हो जागा जो कि इसका अर्थ होता है नीचे होता है आगे question दिया है select the appropriate adverb of the bold word यहां जो bold word दियागा इसका एडवर्ब बतना है तो दियागा कि he lead me to the room that had a wise been built later than the rest of the house तो इसका एडवर्ब जो हो जागा यह हो जागा आपको obviously हो जागा इसका answer C number हो जागा आगे question दिखते हैं select the incorrectly spelled word बतना है जो यहां गलत दियागा उसी को बतना है तो इसमें जो गलत दियागा वो D number में दियागा जो कि इसका सही क्या हो जागा तो इसका सही जो हो जागा इसका अर्थ होता है बर्फ गाड़ी होता है आगे देखत इसका answer D number हो जागा आगे question दियागा इतना मीठा चाय मैं नहीं पीती हूं जो कि यह गलत है अगलत है कि इसमें दियागा इसमें मोहन कुते को डंडे से मारा जो कि यह भी गलत है अगला दियागा एक लड़किया आम खाती है जो किया जो दियागा इसका answer जगा C number हो जागा आगे question दियागा एक बच्चे बस से पटसाला जाते है इस वाक्य में कौन सा कारक है तो इस वाक्य में कारक करन कारक है इसका answer जगा B number हो जागा जो कि जान परकार के होते हैं तो कारक जोते हैं आठ परकार के होते हैं वही जान लेते हैं कि करन कारक क्या होता है तो करन कारक जोता है वाक्य में जीस सब्द से क्रिया के संबंध का बोध हो उसे करन कारक कहा जाता है आगे question दिया एक वर्माला में असपर्स ब्याजनों की संख्या कि चीज है इसका जो एंसर हो जगा है vielen यह जाकते हैं जो क्लिफ प्लस हुआ हो जागा यह हो जागा वह यह पलस दा हो जागा इसका जो एंसर जागा ची नमबर हो जागा आगे देखते हैं यह सन्जी फट्रकार के असूद दिया गैंट tiempo i देखते हैं यह प्रित्मी सब्द का प्रिवाची है प्रित्मी सब्द का प्रिवाची जो हो जागा वह पहला देख वसुदा जो कि है अगला उर्वी जो कि यह भी है तो यह सभी हो जागा इसका जो एंसर जागा डी नंबर हो जागा आगे देखते हैं दिये वाक्य में जो कि इसका जो answer हो जगा, c number हो जगा, जो कि इसका सही जो हो जो कि सुने काल बहारत में 1972 शुत है, जो कि सुने काल भारत में अगे देखते हैं निमली कित्म से कौन से बिस सम्वरती सुची मे सामील कौन से बिस यहां, क्रीशी स्टा category, यहां देगा पूलिस, जो कि पूलिस भी राज-सुची बिस जो कि यहां दिया रक्षा, जो कि रक्षा जो यह संग सुची का बिसे है, जो कि भारते समिधान के सात्वी अनुसुची में तीन बिसेओं का उलेख किया गया है, जो कि संग सुची, राज सुची और समवर्ती सुची यह तीन सुची का उलेख किया गया है, जो कि संग सुच पर संसद और विधान सबा दोनों का कानून बनाने का अधिकार है लेकिन मदभेद होने पर संसद और बनाये गए कानून का प्रात्मिक्ता दिया जाता है इसका जो एंसर जगा बी नंबर हो जाएगा आगे देखते हैं ति अनिम्न में से कौन सा संसोधन अधिनिया मीनी जोगी आगे देखते हैं तिया एक लोकसभा और रायसभा में गणपूर्ती या कोरम संख्या कितना होता है तिया लोकसभा ये रायसभा में जो कोरम संख्या जोता है गणपूर्ती संख्या जोता है वो कूल सदस संख्या का एक बटा दस होता है इसका जो एंसर जगा सी न जो कि यह भी कोशन पूछा गया कि राश्पति महाभ्योग परिक्रिया जो की सब्सक्राइब करने की फॉल्स रूप क्या होता है वह बजार की तरलता बढ़ जाती है इसका जो एंसर जगा एंसर नमबर हो जागा जो कि बैंक दर वह दर है जिस ब्याज दर पर RBA द्वरा वर्निजिक बैंक को रिंड उपलवद कराया जाता है आगे देखते हैं दिया है कि बहुत जाद मुद्रा बहुत ही कम वस्तुओं का पीछा करता है यह कथन निमलीखित में से की से धानतिक बिचारों पर अधारित होता है यह जो अधारित जो एंसर जागा डी नमबर हो जागा जो कि लॉरेंस वक्रों किसी देश के लोगों के बीच आए भी समता को दर्साया जाता है वह लॉरेंस वक्र जीतना ही निर्पेक समता रेखा के पास होता है आए की भी समता उतना ही कम होता है आगे देखते हैं दिया है निमलीखित में से कौन सा एक भारत में सेवा छेतर का भाग नहीं है तो यहां बतना को भारत में सेवा छेतर का भाग इसमें से कौन सा नहीं है तो देख लेते हैं पहला देगा परिवाहन जो कि है अगला निर्मार जो कि निर्मार जो है वह भारत में सेवा छेतर का भाग नहीं है तो इसका जो जीडिपी में योगधान सारवधिक होता है। दिवस मनाये थे यह जो मनाये थे वह 26 जनौरी 1930 को इसका जो एंसर जगा भी नमबर हो जागा जो कॉंग्रेस के लहार अधिवेशन जो दिसंबर 1929 में पंडित ज्वाहरला नहरू के अधिक्सता में हुआ था जिसमें पूर्ण सोराज के प्रस्ताव पारित किया गया था जो लहार कॉंग्रेस अधिवेशन में यह गोशना किया गया है कि 26 जनौरी 1930 को संपूर्ण देश में स्वातंतरता दिवस मनाये जाएगा आगे देखते हैं दिया है कि महमूद गजनवी के साथ भारत आने वाले प्रसीद इतिहंसकार कौन थे महमूद गजनवी के साथ यहां प्रसीद इतिहंसकार कौन थे यह जो थे अलबरुनी थे इसका जो एंसर बी नमबर हो जाएगा जो कि इनकी एक बहुत फेमस बुक है जो कि कौन सी है तो अलबरुनी दोर एक पूस्टक लिखा गए किताब उलहिंद याद रखे किताब का नाम क्योंकि यह किताब बहुत लिखा गया तो यह जो लिखा गया अलबरुनी के दोर जो कि इसमें ततकालिन भारत के समाजिक संस्क्रीतिक और राजनीतिक इस्थिती जो उसकी जनकारी मिलता है जो कि यह जो पूस्टक जो इग्राहवी सदी के भारत का दरपन कहा जाता है आगे देखते हैं थे चाय पाटी के नाएक कौन थे इसके नायक जो थे सेमुल एडम्स थे आगे कोश्टन दीक देखते हैं इसका मिलान क्या हो जाए गया पहला देखल लाल गोवी के पत्ता जो कि यह परकेटिक आमले, छारक सुचक बद शक के अगले हैं अन्य तत्तों के साथ सनयोग केमा करता है तरहिए ससन्योग करता एक सत्या, और सैजैडारी करम एंस्साथ. जिसलिसका करवेजा नमब्र हो जाएगा ये प्रधिने प्रेश के फृष्टोवर नी ही है है that hydrogen के कितने समस्थानिक होते हैं है जो कि प्रोटियम ड्यूटेरियम होता है आगे कोश्चन दखते है जो कि रेंसीडी क्या होता है तो यह जो होता है वो फैटी एसिड के अक्सिकरन होता है इसका जो एंसर जगा नमबर हो जागा जो कि आक्सिकरन वह पर करिया है तो यह वह रासाइनिक पर क्रिया है जिसके फॉल्स रूप किसी आयन पर धन अवेस घट जाता है या रीन अवेस बढ़ जाता है तो याद रखेंगे इस सब कोश्चन जो बहुत बर कोश्चन पूछा गया है जो कि ऑक्सी करन वे अगे देखते हैं यह जो ऑक्सी करन और उप्चायक दोनों होता है इसका जो एंसर जागा सी नमबर हो जागा सल्फर डायक्साइड होता है आगे देखते हैं एक धातू के फॉस्फेट का सुत्र जो दिया गए एम 3 पी ओफोर के होल पांच दिया गए जो कि इसके का सुत्र जो जगा एम 2 ओफाइब हो जागा इसका जो एंसर जगा डी नमबर हो जागा आगे देखते हैं एक एस्टिलीन में सीगमा तथा पाई बंड की संख्या क्या होती है तो यह सीगमा और पाई बंड की संख्या जो एस्टिलीन में जो होता है वह तीन सीगमा और दो पाई होते हैं इसका जो एंसर जगा सी नमबर हो जागा जो कि एस्टलीन गैस का उपयोग जो ता है क्रेटरिम रूप से फॉल पकाने में प्रयोग किया जाता है आगे देखते हैं जो सधारन अस्थाई उतकों की तीन परकार कौन कौन से हैं तो यह सधारन अस्थाई उतकों में उसमें तीन परकार जोता है यह होता है पेरेन काईमा होता है कुरेन काईमा होता है इसका जो एंसर जगा सी नमबर हो जागा जो कि यह भी जान लेते हैं कि उ शाइ्टो काईणीन करता है। इसका जो एंसर जहाओ बता देते इसका सुलिउटं जो आपको पीडिया पें देदे जएगा। जो कि इसका एंसर A नमबर हो जागा आगे देखते हैं 52 नमबर जो कोशन है इसका एंसर C नमबर हो जागा तथा आगे देखते हैं तुझू के इस भावरी की और वांसा में लिखे थे हैं धिर जो कि इसका एंसर बहुताइ berm हो जागा तो आगे देखते हैं जो कि दिया है कि सिमान्त गांधी के नाम से कौन जाने जाते हैं यह सिमान्त गांधी के नाम से अबदूल गफार खां को जाना जाता है इसका एंसर हो जागा ए नमबर हो जागा आगे देखते हैं जो कि दिया है कि इसरो का संगठन का सब्द संखेप्ट है तो बतना कि ISRO का संचिप्ट क्या हो जागा तो यह जो था है Indian Space Research Organization होता है यह जो था है इसका answer C number हो जागा जो कि यह एक भारत की राष्टी अंत्रीक्ष एजन्सी है जो कि इसकी अस्थापना कब किया गया था एक बाध मंदिर है जो डेस में इस्थित है इसका answer बाध में इस्थित है इसका answer बीनमबर हो जागा यह वी question पूछा गए कि माध मंदिर जो गया में इस्थित बाध में उसको UNESCO में कब 202 के रुप में सामिल किया गया था यह जो किया गया था, दो हजार darerah जगा बीनंपर जगा, जो कि प्रोटों नौ निर्वाचित लोगसभा के बाद निर्वाचित सद्रेश्यों में से एक को राश्पती प्रोटोम स्पीकर मनोनित करते हैं जो कि यह प्रोटोम स्पीकर प्राय सदन के वरिष्टम सदस्य होते हैं जो कि यह प्रोटोम स्पीकर का मुख्य दायित तो जो हता है तो संसद जो सासंद प्रणाणी जो इसमें वास्तिवी कारेपाली का सकती जो होता है वह परधान मंत्री में होता है इसका जो एंसर जगा बी नमबर हो जागा वह कोशन पूछा गया कि अनुशे तीरपन में क्या कया गया तो अनुशे तीरपन के अंतरहट करेपाली का सकती जो हता है वह राष्डपति में नहीत होता है परधान मंत्री में नहीत होता है इसका जो एंसर जगह बी नमबर हो जागा आगे देखते हैं दिया है कि अंडमान और निकोबर दिप पर निमली खित उच नियालेओं में से कीस एक का छेतरे दिकार है तो देख लेते हैं इसमें कीस एक का छेतरे दिकार है तो पहला देख लेते हैं दिया है आंध परतर जो की नहीं है तो कोई बिध्यख धन बिध्यख कैया नहीं, इसका निर्ने जो किया जाता है वो लोक सभा अध्याक्षदुरा किया जाता है इसका जो एणसर हो जगा भी नमबर हो जागा जो कि ये भी कोश्चन पूछा गया कि धन बिध्य के परिभासा जो एक कीस अनुछेद में किया गया तिया जो किया गया अनुछेद 110 में किया गया है आगे question देखते हैं ति यह भारत का समिधान है तो भारत का समिधान जो होता है अधार का एक बूरा है इसका जो answer हो जगा ए नमबर हो जगा है जो कि भारत का समिधान भारत का सरवच बिधान है जो समिधान सभा दोरा 26 नौमबर 1909 को स्विकार किया गया तो 26 जनरी 1950 को यह पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को किया गया था इसका जो answer हो जगा ए नमबर हो जागा और वही कोशन यह भी पूछा गया कि 200 का सबसे लंबा लिखित समिधान किसका है तो वह भारत का समिधान है आगे देखते हैं दिया है बरतमान भारत में जन्मदर तथा मीर्तूदर से सम्मा दर उठ रही है तो यहां दे जन्मदर तथा मीर्तूदर दोनों गिर रही है तो यहां जो दिया गया बरतमान भारत में जन्मदर तथा मीर्तूदर से समंधित जो कथन जो दिया गया है इसमें C नमबर सही दिया है कि जन्मदर तथा मीर्तूदर दोनों गिर रहा है आगे दखते हैं दिया एक राश्टिय ग्रामिण बिकास संस्थान कहाँ इस्तित है ते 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 राश्टिय ग्रामिण बिकास संस्थान जो इस्तित जो फेंग में इस sikellea कीया ते इसका इसन चामन जोzhए इसनिक ब्लान चाईंव DRZ जीक हैं EU Прींट में कहवा उत्पादन में अग्रेणिये है तिया कहवा उत्पादन में अग्रेणिये राजी जो है वह करनाटक है इसका जो एंसर जगा बी नमबर हो जाएगा जो कि भारत में कहवा के उत्पादन की सुरुआत कहां से हुआ था तो भारत में एरितो साइट्स में इसका जो एंसर जगा A number हो जागा जो कि लाल रख्त कौसिका में केंद्रक नहीं होता है जिसकी वसाथ आयो कितना होता है तो इसकी वसाथ आयो होता है 120 दिन का होता है जो कि इसमें होमोग्लोबी नाम का प्रोटीन पाये जाता है तिथा लाल रख्त कोशिका का निर्माड जो था अस्थी मजा में होता है इसका जो answer जगा A number हो जागा आगे देखते हैं दिए प्रजनन के दौरान मूल कार एक निम में किसका निर्माड करना होता है तो यह जो निर्माड करना जो होता है वह DNA copy का है इसका जो एंसर जगा बी नमबर हो जागा जो कि DNA को क्या कहा जाता है DNA को फूल रूप में कहा जाता है डी ओक्सी राइबो नुकलीक अमल कहा जाता है जो कि यह जो इसका कार जोता है एक वन से दूसरे वन समें अनुवांसिक गुण की वाहक करना होता है जो कि यह जो होता है एक polynucleotide से कहा जाता है आगे देखते हैं दिया है कि इूरिया का सूत्र क्या होता है तो इूरिया का सूत्र जो होता है वह NH2 CO-NH2 होता है इसका जो एंसर जगा ए नमबर हो जागा जो कि या इूरिया जो है वो प्राथम कार्वनिक योगिक होता है इसका जो एंसर जगा ए नमबर हो जगा वही कोशन पूछ देगा है इसका निर्मार जो है किसके दोरा किया गया था तो इसका निर्मार जो होलर ने प्रियोकसाला में खिये थे आगे देखते हैं दिया है कि जठर गरंतिया दोरा स्रावित हाइड्रोक्लोरी का अमले निम्न में से कीस इंजाइम की क्रिया को असान कर देता है यह जो असान जो कर देता है वो पेपसीन इसका जो एंसर हो जगा ए नमबर हो जाएगा जो कि पेपसीन इंजाइम प्रोटीन को प्रोटोजेन्स में बदल देता है आगे देखते हैं गर्भासे में भूण की पोशन प्रदान करने वाला उत्तक कौन सा होता है यह जो उत्तक जो होता है वो प्लेसेंटा होता है इसका जो answer हो जाएगा D number हो जाएगा जो कि भृूण जो होता है मा के गर्भ में अस्थापीत होता है आगे देखते हैं निम्नमी से कौन सा कथन गलत है मतलब यहां जो दिया गया इसमें गलत कौन सा दिया गया तो देख लेते हैं पहले दे कीडवन की परिक्रिया के लिए oxygen वाद शेक नहीं है जो कि सही है अगला माइट्रो कंडिया में oxygen की शहयता से इसीटिक गलत दिया गया है तो इसका जो answer हो जागा आगे देखते हैं दिया है कि मानो ब्रीक में ब्रीक क्राणू जो कि नेफ्रान जोता है कि नालिका नूमा भाग दोरा आररंबिक निस्यांद में इनमे से कीन परदार्थों का चैनात्मक पुना अव सोसन कर लिया जाता है यह जो किया जाता है गुलकोज, जल, लॉमड और अमीनो अमलका इसका जो एंसर हो जगा सी नमबर हो जाएगा जो कि यह कोशन एक बर पुछा गया है कि ब्रीका के अंदर क्या होता है तो ब्रीका के अंदर जोता है नेफ्रान नामक सन रचना आए पाई जाती है आगे देखते हैं जो कि दिया है कि गार्ड कोसी का परक्रिया में क्या सामिल होता है तो यह गार्ड कोसी का परक्रिया जोता है इसमें सामिल जोता है वास्पी करन होता है इसका जो एंसर हो जगा ए नमबर हो जाएगा जो कि ये भी कोशन एक पर पूछा गए कि प्रकास संसलेसन जोता है उसमें कौन भाग लेता है तो प्रकास संसलेसन जोता है उसमें क्लोरोफिल भाग लेता है आगे देखते हैं तो यह एक निमलीखित में से कौन सी मानो कोसी का अपने आकार को बदलने की छमता रखता है तो रही जाद रखेंक कोस्ष्ण पूछ देगा कि wbc का कैसा रम को तैसा कोई भी रूंग नहीं नहीं कारण क्या हता है इसमें होमोक लोवि नहीं पाए जाने कारण इसका रंग होता है कोई भी नहीं होता है इसका एंसर सी आगे देखते हैं भारत का मानक समय इलाहावाद के निकट मिर्जापूर से गुजरता है जो किया भारत के कितने राजियों से होकर गुजरता है यह भारत का जो मानक समय जो है इलहावत से गुजरता है वो भारत में कुल पांच राजियों से गुजरता है जो कि यह पांच राजी कौन कौन से हैं तो उत्तर परदेस, मध्ध परदेस, 36 गड़, उड़ी सा, आंध परदेस यह पांचों राज आप लोग याद रखियागा क्योंकि यह जो कोशन है बहुत बर एकजामों में पुछा गया है भारत से दो रिखाये गुजरती है जो कि एक जो पांच राजी गुजरती है तो उत्तर परदेस, मद्परदेस, 36 गड़, उड़ी सा और आंध परदेस है आगे कोशन निकते हैं जो कि दक्शनी पठार को स सबसे उची चोटी जो है वह अनाई मुड़ी है इसका जो एंसर जगा भी नमबर हो जाएगा जो कि यह भी कोशन एक पुछा हुए कि दक्षीन भारत की दूसरी सबसे बड़ी उची चोटी कौन सी है तो यह जो जो दोड़ा बेटा है जो कि यह नीलगिरी पहाडी की सबसे उची चोटी है आगे देखते हैं जो कि यह जो जो पहस्ची मंगाल में इस्तित है आगे देखते हैं यह एक मधुमक्यों का प्रजनन तथा प्रबंद कहलाता है यह मधुमक्यों का प्रजनन यह प्रबंद जो यह जो कहलाता है वह एपी कल्चर कहलाता है इसका जो एंसर जगा A नमबर हो जागा आगे देखते हÝ दिया है भगावली का परदन चक्री की संकल्पना इन में से किसने प्रस्तूत किया था वह W.M. डे बीस देविजवरा इसका जो एंसर जगा C नमबर हो जागा आगे कौश्शन के दिया है गराजने वाली 40 प्रचंड प्रचास LET चीहनेवाली 50 पौहने før प्रिथमी के कीस गुलार्ध में चलती है तो यह जो चलती है वद्हक्षनी गुलार्ध में चलती है इसका जो एंसर जेगा सी नंबर ज़ागा जो कि इन पौनों का नाम नाम कैसे पढ़ाई तो इस पॉहन का नाम जो JOHN चालीसा लाइन पे चल दे तथा पचासा लाइन पे तथा साथा जो है वह दक्षनी अक्षांस रेखा पे चलती है इस वज़े से इसका उसी रेखा के नाम पड़ गया है इसका जो एंसर जगा सी नंबर हो जाएगा आगे देखते हैं दिया है ब्रिक्स डेवलोप्मेंट बै बार्क जो कि अस्थापना पे अस्थापना जो नाम पर तिसका जो एंसर जगा सी नंबर जाएगा ऑगे देखते हैं जो इसका बारती रिजर्व बैंक ने अप्रेल 2024 में कितना रेपो दर को बनाए रखने की गोशना किया है यह जो गोशना जो किया गया वो 6.5% इसका जो एंसर जगा ए नमबर हो जाएगा जो कि जून 2024 में RBI ने बीत वर्स 2024-25 के लिए GDP ब्रीधी का अनुमान जोए 7% से बढ़ा कर 7.2% कर दिया है आगे देखते हैं तिया मार्च 2024 में नाटो में सामिल नया सदस्य देश कौन सा है तो मार्च 2024 में नया देश जो सामिल हुआ है स्वीडेन हुआ है इसका जो एंसर जगा ए नमबर हो जागा जो कि स्वीडेन जो नाटो में 32 सदस्य के लूप में सामिल हुआ है वही नाटो का अस्थापना कब किया गया तर नाटो की अस्थापना जोए 4 अप्रेल 1949 में हुआ था आगे देखते हैं जो कि यहाली में कौन सराज बीत वर्ष 2024 में देश के कूल इलेक्ट्रोनिक समान निर्यात में 30% योगदान देकर इलेक्ट्रोनिक समान का सबसे बड़ा निर्यातक बनकर उभरा है तर यह सबसे बड़ा निर्यातक जो उभरा हुआ तो मिलना डो इसका जो एंसर जगा सी नंबर हो जागा आगे दिखते हैं देश्या एक वर्ष 2023 के लिए इंद्रा गांधी पृष्कार से की से समानित किया गया यह जो एंसर जगा सी नंबर हो जागा आगे दिखते हैं जो की इस देश ने ठोस इर्ढन अधारित आंतरीक्ष रोकेट का उड़ान पर स्क्षन किया है यह जो उडान पर सिक्षन जो किया गया है वो दक्षिन कोरिया की किया गया है इसका जो एंसर जगा ए नमबर हो जागा जो कि दक्षिन कोरिया का पहला स्वदेशी आंत्रीक्ष रॉकेट नूरी है याद रखे कोशन एक पूछा गया था कि दक्षिन कोरिया का सबसे पहला स् प्रवाइब निकें चैनल को सब्सक्राइब कर लें जगा और बगल में बेल आइकन है जिसे जरूर दबा लें जगा ताकि जब भी वीडियो डालें तापको नोटिफिकेशन परापत हो और वीडियो को लाइक की जगा और ज्यादा साद दोस्तों के जगा फिर मिलते हैं